नमस्कार, मैं दिपिका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल दिपिका मेडिटेशन पावर में आज का विशे हैं बेनिफिट्स ओफ ओम चेंटिंग यानि की ओम मंत्र के मंत्रो चारण के फायदे ओम सिरफ एक पवित्र ध्वनी ही नहीं बलकि अनंत शक्ती का प्रतीक है ओम तीन अक्षरों से बना है आ, ओ, मा आ का मतलब माना जाता है उत्पन होना यानि किसी चीज़ का जनम होना ओम का अर्थ है उत्थने से या विकास होना ओम मंत्र को उत्ज अध्यात्मिक और रचनात्मक शक्ती माना जाता है ओम मंत्र एक बहुत ही पावर्फुल मंत्र है ध्वानी ओम जब मंत्रों चारण करते हैं तो यह है चार सो बत्तिस हर्ड्स की आवरती पर गूंजती या वाइब्रेट होती है ओम अपने आप में एक बहुत ही शक्तिशाली मंत्र है यदि आप इस मंत्र को पून विश्वास, पवित्रता, ध्यान और शरीर, मन और आत्मा की एकता के साथ चैंट करेंगे या मंत्रों चारण करेंगे ओम मंत्र के जाब से आप बहुत सी शारिरिक और मानसिक बिमारियों से निजात पा सकते हैं ओम मंत्र को करने के लिए आप कोई शांत जगा चुन ले सुखासन में बैटकर या किसी अन्य आसन में बैटकर अपने समय अनुसार पांच, साथ, ग्यारा, इक्कीस या एक सो आठ बार आप इसका उच्चारण कर सकते हैं ओम मंत्र का जाप करते समय पूरा ध्यान बोलने में रखें इससे पूरा शरीर तनाव रहित हो जाएगा और आपको शांत महसूस होने लगेगा तो आईए दोस्तों कुछ बैनिफिट्स जानते हैं ओम मंत्र की चैंटिंग के इससे गबराहट दूर होती है अगर आपको जादतर गबराहट या इंजाइटी होती है तो आपको ओम मंत्र का रोजाना उच्चारण करने से इसमें लाब मिलेगा और दीरे दीरे आपकी गबराहट बंद हो जाएगी ओम मंत्र का उचारण करने से शरीर में साकारात्म कूर्जा यानि की पॉजिटिव पावर, पॉजिटिव एनरजी मिलती है वैज्ञानिक नजरिये से भी ओम बोलते समय बहुत सीशक्ती पैदा होती है जिससे आपका शरीर स्वास्त रहेगा वह व्यक्ति जिने नीन कम आती है यानीन पूरी नहीं आती है उनके लिए ओम मंत्र का जाब बहुत ही फायदेमन साबित होता है शूगर एंड बीपी के पेशिंट्स उनके लिए भी ये बहुत लापकारी है अपनी दवाईयों के साथ साथ आप ओम मंत्र का जाब 108 बार कर सकते हैं और इससे आपको लाप प्राप्त होगा आध्यात्मे क्लाब ओम के उच्चारन करने से आध्यात्मे क्लाब होता है निराशा खतम होती है ओम के लगातार उच्चारन से मन में सकारात्मक भाव बना रहता है और व्यक्ति के मन से नकारात्मक विचार चले जाते हैं जिन बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता वो फोकस नहीं कर पाते उनके लिए ओम मंत्र का जाब बहुत फाइदे मन्द है क्योंकि यह समरंशक्ति और मन को एक जगा पर फोकस करने में मदद करता है ओम के उच्चारण से बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन बहतर होता है और ब्लड में ऑक्सिजन बढ़ती है मानसिक रोगों में भी ओम मंत्र के जाब से लाप प्राप्त होता है ओम मंत्र के जाब से आपका माइंड स्ट्रेस फ्री फील करता है और आपको शान्ती प्राप्त होती है परन्तु आपको अपने मनोच चिकत्सक से भी चिकत्सा लेनी चाहिए इसी के साथ दोस्तों मैं अपना ये वीडियो यहीं पर समाप्त करती हूँ आशा गरती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो कृपया मुझे सपोर्ट करें मेरे चैनल को लाइक, शियर एंड सबस्क्राइब करें कीप स्माइल, स्टे फिट